नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. और गाइज आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि फाइनली यहाँ पे हमारे पास आ चुका है boat xtend smartwatch. और गाइज इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में आपको Built-In Alexa का फीचर उन्होंने प्रोवाइड किया है। So first in the segment है अंडर 3000 प्राइस ब्रैकेट आपको Built-In Alexa देखने मिलता है। उसी के साथ ढेर सारे और भी फीचर्स एंड फंक्शन है इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में। सो यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली हम करते हैं इसकी unboxing. And yes guys, video शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइज ये रहा उसका रिटेल बॉक्स पैकेजिंग। यहाँ पे आपको 1.69 इंच का फुल कलर डिस्प्ले इसमें देखने मिलता है। Stress monitoring, customizable watch faces भी उन्होंने प्रोवाइड किए। एंड यस, इसके अंदर आपको Built-In Alexa भी देखने मिलता है। बॉक्स के साइड में यहाँ पे कुछ एलेक्सा कमांड्स उन्होंने प्रोवाइड किए और पीछे की तरफ यहाँ पे आपको उसके कुछ फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस देखने मिलते हैं जिन्हें हम वीडियो में देखेंगे। तो जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने मिलता है उसका यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड और कुछ पेपर वर्क उन्होंने प्रोवाइड किए हैं। उसी के साथ यहाँ पे वो एक्चुअल स्मार्ट वॉच आपको देखने मिलते हैं। इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशंस बहुत ही प्रीमियम कलर यहाँ पे फील होता है, ब्लू एंड रेड कलर। तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। और फाइनली यहाँ पे आपको देखने मिलता है इसका मैग्नेटिक चार्जिंग केबल। सो यहाँ पे जो स्मार्ट वॉच के ऊपर का प्लास्टिक रैप है उसे हम रिमूव करके करते हैं इसे पावर ऑन। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको फर्स्ट पावर ऑन के लिए इसे चार्जिंग के साथ कनेक्ट करना है और आप देख सकते हो यहाँ पे बोट की बैजिंग आ चुकी है और यहाँ पे जो क्यूआर कोड है उससे आपको इसका एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। और बस यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर हम सर्च करते हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सटेंड स्मार्ट वॉच आ चुकी है। और जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे जो स्मार्ट वॉच है वो पेयर हो जाती है। एंड स्मार्ट वॉच पेयरिंग के साथ ही यहाँ पे आपको एलेक्सा अकाउंट भी इसके साथ लिंक करना है। तो यहाँ पे हम हमारा एलेक्सा अकाउंट इसमें लिंक करते हैं और आप देख सकते हो सक्सेसफुली यहाँ पे जो अकाउंट है वो लिंक हो चुका है। सो गाइज ये है वो एक्चुअल स्मार्ट वॉच। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे उन्होंने काफी बढ़िया ब्लू कलर में इसके स्ट्रैप्स प्रोवाइड किए, प्लस यहाँ पे इसकी बॉडी आपको रेड कलर में देखने मिलती है। एंड येस, जो मटेरियल उन्होंने यूज किया है वो कंप्लीटली पॉलीकार्बोनेट मटेरियल है। बैक साइड पे यहाँ पे आपको उसके कुछ सेंसर, चार्जिंग पॉइंट देखने मिलते हैं। प्लस राइट हैंड साइड पे यहाँ पे उन्होंने पावर ऑन बटन प्रोवाइड किया है। प्लस इसके अंदर आपको बिल्ट इन माइक भी देखने मिलता है। एंड उसी के साथ यहाँ पे जो स्ट्रैप्स उन्होंने प्रोवाइड किया है वो कंप्लीटली रिप्लेसेबल सिलिकॉन स्ट्रैप्स है। So yes guys, build quality इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच के आपको काफी बढ़िया देखने मिलते हैं। फिर हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे आपको 1.69 इंच का एलसीडी डिस्प्ले उन्होंने प्रोवाइड किया है जिसके अंदर आपको ऑटो ब्राइटनेस का भी ऑप्शन देखने मिलता है। So practically indoor lighting conditions में भी और आउटडोर लाइटिंग कंडीशंस में भी बहुत ही बढ़िया तरीके से इसका डिस्प्ले आपको विजिबल हो जाता है। So yes guys, build quality बढ़िया है, डिस्प्ले बहुत ही बड़ा आपको देखने मिलता है। एंड उसी के साथ हम बढ़ते हैं इस वॉच के यूआई की तरफ। सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे आपको होम स्क्रीन देखने मिलती है और यहाँ पे वॉच फेस चेंज करने के लिए बस आपको टैप करके रखना है और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट वॉच फेसेस आप चेंज कर सकते हो। ऊपर से नीचे जैसे आप स्वाइप करते हो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पैनल देखने मिलता है। नीचे से ऊपर जैसे आप स्वाइप करते हो यहाँ पे D N D, raise to wake, brightness adjustment, कई सारे ऑप्शंस है। बैटरी और डेट भी आपको विजिबल हो जाती है। प्लस राइट हैंड साइड पे स्वाइप करते हैं यहाँ पे आपको स्टेप्स का विजिट देखने मिलता है, आपने कितने स्टेप्स लिए, कितने कैलोरीज बर्न किए। फिर यहाँ पे आपको हार्ट रेट का विजिट विजिबल हो जाता है। उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने Stress Monitoring भी प्रोवाइड किया है। फिर यहाँ पे आपको देखने मिलता है वर्कआउट का मेन्यू और नेक्स्ट मेन्यू में यहाँ पे आपको एलेक्सा भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। और गाइस जैसे आप यहाँ पे पावर ऑन बटन प्रेस करते हो, सबसे पहले यहाँ पे आपको हेल्थ डेटा विजिबल हो जाता है, आपने कितने स्टेप्स लिए, कितने कैलोरीज बर्न किए, कितना डिस्टेंस कवर किया है, सारे एक्टिविटीज़ यहाँ पे आपको विजिबल हो जाते हैं। और गाइज यहाँ पे नेक्स्ट मेन्यू में आपको स्पोर्ट्स मोड देखने मिलते हैं और यहाँ पे उन्होंने in all total 14 sports mode इसमें इंक्लूड किए, जहाँ पे आपको इसमें पूल स्विमिंग का भी ऑप्शन देखने मिलता है, क्योंकि ये जो वॉच है ये है 5 ATM water resistant. So directly आप पानी में इसे सबमर्ज करके रख सकते हो, फिर भी यहाँ पे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ नेक्स्ट मेन्यू में यहाँ पे आपको अमेजॉन एलेक्सा का मेन्यू देखने मिलता है, प्लस यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स डेटा भी देखने मिलता है। तो यहाँ पे हमने आउटडोर वॉकिंग किया था, उसका कंप्लीट डेटा यहाँ पे आपको विजिबल हो जाएगा। और नेक्स्ट मेन्यू में यहाँ पे आपको heart rate, blood pressure monitoring, stress monitoring का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। फिर यहाँ पे आपको ब्रीथ ट्रेनिंग का ऑप्शन देखने मिलता है, स्लीप डेटा, वेदर कंडीशंस आप डायरेक्टली यहाँ से देख सकते हो, वेदर फोरकास्ट आपको विजिबल हो जाता है। और नेक्स्ट मेन्यू में यहाँ पे आपको म्यूजिक कंट्रोल का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है, स्टॉप वॉच का भी ऑप्शन आपको देखने मिलता है, अलार्म्स का ऑप्शन आपको देखने मिलता है और अलार्म्स आप डायरेक्टली यहाँ से ही सेट कर सकते हो, जो इसकी सबसे बढ़िया बात है। और फिर यहाँ पे नेक्स्ट मेन्यू में आपको टाइमर का ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है, फाइंड माई फ़ोन का ऑप्शन देखने मिलता है, सेटिंग्स के ऑप्शन में आप देख सकते हो वेक जेस्चर का ऑप्शन उन्होंने दिया है, D N D, watch faces, brightness adjustment, brightness adjustment में यहाँ पे आपको ऑटो ब्राइटनेस का भी ऑप्शन इसमें देखने मिलता है। एंड यस, नीचे की तरफ restart and about the device भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो काफ़ी बढ़िया यूआई आपको इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में देखने मिलता है। एंड यस गाइस, इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में आपको Built-In Alexa का भी फीचर यहाँ पे देखने मिलता है। सो बस यहाँ पे आपको एलेक्सा के ऑप्शन में जाके टैप करना है और फिर यहाँ पे आप कमांड दे सकते हो टर्न ऑफ बल्ब। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो बल्ब है वो टर्न ऑफ हो चुका है। प्लस वापस हम इसे टर्न ऑन करते हैं, टर्न ऑन बल्ब। तो आप देख सकते हो काफ़ी इमीडिएटली यहाँ पे एलेक्सा जो है रिस्पॉन्ड करती है। प्लस गाइज यहाँ पे आप और भी कमांड्स इसमें दे सकते हो कुछ इस तरीके से, what's the temperature outside, who is the president of India. And yes guys, उसी के साथ यहाँ पे हमने हेल्थ ट्रैकिंग भी इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में टेस्ट किया, जहाँ पे आपको इसके अंदर कंटिन्यूस Heart Rate Tracking देखने मिलता है, कंटिन्यूस Stress Monitoring का ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। उसी के साथ SPO2 भी इसके अंदर देखने मिलता है। हालांकि SPO2 एक ऐसा फैक्टर है जिसके लिए आप एक स्मार्ट वॉच पे रिलाई नहीं रह सकते। एंड येस, इसे हमने इंटेंसिवली यहाँ पे टेस्ट भी किया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हार्ट रेट हम टेबल का यहाँ पे निकाल रहे हैं और यहाँ पे क्लियर क्लियर इंस्ट्रक्शंस आते हैं कि वेयर द वॉच प्रॉपरली। उसी के साथ SPO2 के लिए भी यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस देखने मिलेंगे कि wear the watch properly. So yes, overall इसका जो हेल्थ ट्रैकिंग है मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा और एक्यूरेट लगा।
उसी के साथ यहाँ पे हमने आउटडोर वॉकिंग भी इसमें टेस्ट किया था और आप देख सकते हो यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको विजिबल हो जाते हैं, आपने कितने स्टेप्स लिए, कितने कैलोरीज बर्न किए, कितनी आपकी पेस थी, continuous heart rate monitoring, plus app में भी इसका कंप्लीट डेटा आपको विजिबल हो जाता है। So yes guys, overall sports tracking, health tracking के लिए ये जो पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच है काफ़ी बढ़िया है। एंड येस, उसी के साथ हम बढ़ते हैं इसके एप्लीकेशन के यूआई की तरफ। सो गाइस, ये है बोट वेव का ऑफिशियल एप्लीकेशन। सबसे पहले यहाँ पे आपको स्टेप्स देखने मिलते हैं, आपने कितने स्टेप्स लिए, फिर आपके एक्टिविटीज़ यहाँ पे आपको विजिबल हो जाती है। ट्रेनिंग का ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है जहाँ पे हमने आउटडोर वॉकिंग किया था, उसका कंप्लीट डेटा यहाँ पे विजिबल हो जाता है। हार्ट रेट का ग्राफ भी विजिबल होता है, आपकी पेस प्लस यहाँ पे स्टेप्स ऑफ मिनट्स भी आपको विजिबल हो जाता है। सो काफ़ी बढ़िया तरीके से उन्होंने यहाँ पे इसे डिज़ाइन किया है। प्लस यहाँ पे नीचे की तरफ आपको विजिट्स देखने मिलते हैं हार्ट रेट के, Stress Monitoring, आपका वेट, SPO2, प्लस यहाँ पे ट्रेनिंग का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो डायरेक्टली आप यहाँ से ही ट्रेनिंग को ट्रिगर कर सकते हो। और डिवाइसेस में जाते आप देख सकते हो एक्सटेंड वॉच जो है कनेक्टेड है और यहाँ पे उसकी बैटरी लेवल भी आ चुकी है। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं सबसे पहले यहाँ पे आपको स्टेप्स, कैलोरीज वापस देखने मिलता है। प्लस अमेजॉन Alexa का भी सपोर्ट यहाँ पे देखने मिलता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो अमेजॉन Alexa है मैंने साइन इन कर दिया है इसके अंदर। प्लस यहाँ पे आपको वॉच फेसेस भी इसमें देखने मिलते हैं। तो ये है वॉच फेस मार्केट जहाँ पे आपको कई सारे डिफरेंट वॉच फेसेस इसमें देखने मिलेंगे। एंड येस, यहाँ पे आपको कस्टमाइजेबल वॉच फेस का भी ऑप्शन उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, तो आप कस्टमाइज वॉच फेस भी इसमें सेट कर सकते हो। हेल्थ मॉनिटरिंग में आप देख सकते हो यहाँ पे कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग हमने एनेबल किया है। प्लस यहाँ पे आपको stress monitoring, drinking water reminders, sedentary reminders, menstrual cycle reminders भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। प्लस अलार्म को यहाँ से ही आप इसमें सेट कर सकते हो, प्लस स्मार्ट वॉच से भी यहाँ पे सेट कर सकते हो। और उसी के साथ यहाँ पे नोटिफिकेशंस का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अलाउ नोटिफिकेशंस में SMS, Facebook, Twitter, Insta कई सारे नोटिफिकेशंस आप इसमें एनेबल कर सकते हो। उसी के साथ कॉल अलर्ट्स में यहाँ पे हमने कॉल अलर्ट्स को एनेबल किया है। प्लस थ्री सेकंड का डिले भी आप यहाँ पे एनेबल कर सकते हो। फिर गाइस नीचे की तरफ यहाँ पे आपको ऑटो रिकग्निशन स्पोर्ट्स मोड देखने मिलते हैं, जहाँ पे हमने रनिंग एंड वॉकिंग को एनेबल कर दिया है। और डिवाइस सेटिंग्स में यहाँ पे आपको कई सारे सेटिंग्स देखने मिलते हैं, जैसे find my phone, music control, wake gesture, weather forecast, shortcuts, multi sports mode, device language, reset the device. और नीचे की तरफ यहाँ पे आपको फर्मवेयर अपडेट्स का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइस काफ़ी बढ़िया तरीके से इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को उन्होंने डिजाइन किया है। सो गाइस एप्लीकेशन का यूआई आपको कंप्लीटली नया देखने मिलता है। काफ़ी बढ़िया तरीके से उन्होंने उसके यूआई को कस्टमाइज किया है। एंड येस, फिर हम बात करेंगे इस वॉच के नोटिफिकेशंस की। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो कॉल नोटिफिकेशन है काफ़ी इमीडिएटली मुझे रिफ्लेक्ट हो जाती है स्मार्ट वॉच में और यहाँ से ही मैं कॉल को रिजेक्ट कर सकता हूँ। बट गाइस अगर मैं यहाँ पे एसएमएस नोटिफिकेशंस की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे डिलेड नोटिफिकेशन देखने मिलते हैं। ऑलमोस्ट थ्री टू फोर सेकंड्स मुझे वेट करना पड़ता है। सिमिलरली व्हाट्सएप के लिए भी यहाँ पे डिलेड नोटिफिकेशंस आ जाते हैं। सो गाइस कॉल नोटिफिकेशंस यहाँ पे आपको काफ़ी क्विकली इसमें देखने मिलते हैं। बट जो व्हाट्सएप के मैसेजेस होते हैं या फिर जो रेगुलर मैसेजेस होते हैं उसमें आपको थोड़ा बहुत डिले यहाँ पे महसूस हो जाएगा। एंड येस, एक पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में बैटरी बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती है और इसके अंदर आपको देखने मिलते हैं थ्री हंड्रेड एम एच की बैटरी, जो टिपिकल यूसेज पे आपको सेवन टू एट डेज की बैटरी लाइफ यहाँ पे प्रोवाइड करेगी। सो गाइस ये जो पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच है बोट की एक्सटेंड स्मार्ट वॉच आपको मिल जाती है two thousand nine hundred ninety रुपीज़ की प्राइस में। प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा गाइज इंप्रेसिव है। And yes, built in Alexa आपको इसी स्मार्ट वॉच में देखने मिलता है जो अंडर 3000 प्राइस ब्रैकेट है। स्पोर्ट्स मोड भी काफ़ी बढ़िया है, 5 ATM water resistance है, डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया क्रिस्प एंड क्लियर विजिबल हो जाता है। सो ये स्मार्ट वॉच बहुत ही बढ़िया है इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में। एंड अगर किसी को इस स्मार्ट वॉच को परचेस करना है तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। एंड बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।